हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 12 क्लास ट्वेल्थ का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक ए है, जिसका नाम है राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणाएं, उसकी इकाई वन प्रमुख अवधारणाएं का अध्याय तीसरा, जिसका नाम है धर्म। तो बच्चों, हम सबसे पहले देखेंगे कि धर्म होता क्या है, मीनिंग ऑफ रिलीजन। जहां तक धर्म धर्म शब्द की परिभाषा का प्रश्न है, यह अलग-अलग संस्कृतियों व देशों में अलग-अलग अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। यानी कि बच्चों, जो धर्म है उसकी अलग-अलग देशों में उसे मतलब अलग-अलग प्रकार, अलग-अलग प्रकार की परिभाषाओं में व्यक्त किया जाता है और अलग-अलग देशों में यह अलग-अलग रूप में प्रयुक्त, अलग-अलग अर्थ में प्रयुक्त होता है। भारत में इसे कर्तव्य, अहिंसा, न्याय, सदाचार, यानी कि सदाचार यानी कि क्या होता है, अच्छे आचरण वाला और सद्गुण यानी अच्छे गुण वाला अर्थ में मान्यता प्राप्त है। यानी कि भारत में धर्म का अर्थ क्या है, कर्तव्य, अहिंसा, न्याय और सदाचार एवं सद्गुण के अर्थों में धर्मों धर्म को व्यक्त किया जाता है या मान्यता है। सामान्यतः हम धर्म को विश्वासों और प्रथाओं की ऐसी प्रणाली के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जिसके माध्यम से लोगों का समूह एवं व्याख्या करता है कि कि उसके लिए क्या पवित्र और क्या सात्विक है। वस्तुतः धर्म उन्नति और कल्याण में साधक होता है। व्यक्ति का उच्चस्थ विकास स्वयं को जानना है। जब वह स्वयं को जान लेता है तभी परमार्थ परमार्थ में जुटता है। अंग्रेजी में धर्म का समानांतर शब्द रिलीजन, यानी कि अंग्रेजी में धर्म को क्या बोलते हैं, रिलीजन बोलते हैं, जिसका अर्थ है आस्था, विश्वास तथा अपनी विश्वास तथा अपनी मान्यता। लेकिन अंग्रेजी का शब्द रिलीजन सही अर्थों में धर्म को स्पष्ट नहीं करता। वस्तुतः धर्म किसी पूजा पद्धति, कर्मकांड, उपासना विधि अथवा संकीर्ण अर्थों में तिलक, चोटी, दाढ़ी, टोपी या गंडा ताबीज धारण करने का नाम नहीं है। यानी कि अगर किसी की दाढ़ी बड़ी है तो वह मुसलमान नहीं होगा, किसी ने अगर पग बांधी है तो वह पंजाबी नहीं होगा। मतलब कि लोग लोग जो है वो धर्म को इस रूप में, जैसे कि किसी की वेशभूषा में धर्म को वेशभूषा में आंकते हैं, लेकिन ये इन सब चीज़ों का नाम धर्म नहीं है। वास्तव में प्रत्येक मनुष्य का अपने सुनिश्चित कर्म अथवा कर्तव्य का निष्ठापूर्ण पालन करना ही धर्मानुसार आचरण करना है। यानी कि अच्छा व्यवहार करना, अपने कार्यों को, अपने आ, अपने कार्यों की अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना ही क्या है, धर्मानु धर्म है। यह तभी संभव है जब मनुष्य स्वार्थ, संकीर्णता, अभिमान और दूसरों पर शासन करने की इच्छा का परित्याग करे। ये कब होगा, जब इंसान जो है, जो मानव है, वो ईर्ष्या को, जलन को त्याग दे और मतलब दूसरों पर शासन करने या दूसरों पर राज करने की भावना को त्याग दे। धर्म सर्वत्र पवित्र माना गया है, लेकिन धार्मिक पवित्रता सापेक्षवादी है, जिसको एक धर्म पवित्र मानता है।
अब देखते हैं हम अलग अलग विद्वानों ने क्या किया है बच्चों, धर्म को अलग अलग परि, अलग अलग परिभाषाओं में व्यक्त किया है। तो स्वामी विवेकानंद ने धर्म की परिभाषा किस प्रकार दी है वो देखते हैं। स्वामी स्वामी विवेकानंद ने आध्यात्मिकता और ब्रह्मा औपचारिक धर्म में अंतर करते हुए कहा है कि धर्म मनुष्य में पहले से व्याप्त देवत्व तथा आध्यात्मिकता का विस्तार मात्र है। सभी धर्म गुरु और अध्यात्म को समझने वाले विद्वानों ने अपने मत एवं विचार के आधार पर धर्म और अध्यात्म की परिभाषा प्रस्तुत की है। कन्फ्यूशियस, मोजेस, पाइथागोरस, बुद्ध, महावीर स्वामी, ईसा मसीह, मोहम्मद पैगंबर, मार्टिन लूथर, कैल्विन, गुरु नानक सभी ने मनुष्य में दिव्यता का संदेश दिया है। यानी कि मनुष्य में क्या है, खुद ही दिव्यता है, उसका संदेश सभी इन इन राइटरों ने या फिर इन महान लोगों ने दिया है। ऐतिहासिक रूप में, ऐतिहासिक ऐतिहासिक रूप से विश्व के विभिन्न भागों में काल, स्थान व संस्कृति के अनुरूप कई धर्मों का उद्भव व विकास हुआ है। इसका अर्थ यह है कि बच्चों, विश्व में अनेक प्रकार की जातियां रहती है, अनेक प्रकार के स्थान हैं और उनके अनुरूप ही क्या हुआ है, धर्मों का उद्भव एवं विकास हुआ है। समय, स्थान और सांस्कृतिक व आध्यात्मिक परिस्थिति के परिवर्तन से धर्मों में परिवर्तन आए हैं। बाहरी रूप से सभी धर्मों में ने मूलतः एकता एकता के बुनियादी तत्वों को मूल बात की है। अब देखेंगे हम डॉक्टर सर्वपल्ली ने धर्म की परिभाषा किस प्रकार दी है या उनके, उन्होंने अपने, अपने जो धर्म के भाव, धर्म की जो परिभाषा उसको किस प्रकार व्यक्त किया है। तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने आध्यात्मिकता को धर्म का अभि अभिकेंद्र माना है। उनके अनुसार धर्म का सार इस बात में नहीं है, निहित है कि यह यह आत्मा के उन्नयन के आत्मा आध्यात्मिक पक्ष पर बल दे और जीवन को धर्म निरपेक्षता की ओर अग्रेषित करे। अब देखो बच्चों, राम मनोहर लोहिया जी है, उन्होंने भी धर्म की अपने अनुसार परिभाषा दी है और धर्म के अर्थ को व्यक्त किया है। हम देखेंगे राम मनोहर लोहिया के अनुसार धर्म और राजनीति के दायरे पृथक पृथक है। उन्होंने धर्म और राजनीति की यानी कि रिलीजन और पॉलिटिक्स को अलग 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 उनके दायरों को अलग अलग बताया है, परंतु दोनों का आधार एक ही है। धर्म दीर्घकालीन राजनीति है और राजनीति अल्पकालीन धर्म है। उन्होंने क्या किया, दोनों में संबंध बताया कि धर्म जो है, जो रिलीजन जो है वो दीर्घकालीन राजनीति है और जो राजनीति है वो अल्पकालीन धर्म है। धर्म का कार्य भलाई और सहिष्णुता की सहिष्णुता की स्थापना करना है। राजनीति का कार्य बुराइयों का उन्मूलन करना यानी कि बुराइयों को खत्म करना। धर्म और राजनीति का सुमिलन मानवता के लिए कल्याणकारी होता है, जबकि इसका अविवेकपूर्ण मिलन एक दूसरे का दुरुपयोग और अत्याचार को बढ़ावा देता है। यानी कि अगर धर्म और राजनीति अच्छे से मिलान से अच्छे से कार्य करे तो मानव जाति का कल्याण होगा, और अगर इसके इसके विपरीत अगर धर्म और राजनीति अच्छी प्रकार से ना चले या फिर उन दोनों में अच्छी तरीके से व्यवस्था ना बन पाए तो वह बहुत आ, मतलब अच्छा अत्याचार को बढ़ावा देगा। जैसे कि एक धर्म को लेके कई बार होते हैं ना दंगे फसाद हो जाते हैं तो वो कैसे होते हैं? क्योंकि पॉली जो राजनीति राजनेता वगैरह होता है वो वो लोग ऐसी चीज़ों को फैला देते हैं तो उससे क्या होता है अत्याचार को बढ़ावा मिलता है। धर्म और धर्म निरपेक्षता क्या है? भारतीय परिप्रेक्ष्य परिप्रेक्ष्य में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ पाश्चात्य धर्म धर्मनिरपेक्षता से सर्वथा भिन्न है। भारत बहुधर्मों का देश है, यानी कि भारत में बहुत सारे धर्म, धर्मों के लोग निवास करते हैं, जिन, जिसमें अनेक धर्म व मतों के अनुयायी निवास करते हैं। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है किसी भी धर्म के मानने वाले के साथ भेदभाव न हो और सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखा जाए। यानी कि बच्चों, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या है कि किसी भी धर्म के लोग मतलब किसी भी धर्म के साथ भेदभाव ना करे, यानी कि किसी का धर्म अगर हिंदू धर्म है तो वह मुसलमानों के साथ भेदभाव ना करे, किसी का मुस्लिम धर्म है या ईसाई धर्म है तो वह एक दूसरे के साथ विभेद या भेदभाव ना करे और सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखा जाए। भारत में धर्मनिरपेक्षता को संवैधानिक दर्जा मिला हुआ है और जो धर्मनिरपेक्षता उसको संविधान, संवैधानिक दर्जा मिला हुआ है, यानी कि ये बात संविधान में है कि कोई भी धर्म एक दूसरे के साथ भेदभाव नहीं कर सकता और यह सर्वत्र स्वीकार्य है और यह सभी ने इसको सभी को स्वीकारना है। यह भारतीय संस्कृति की मौलिक अस्मिता है, क्योंकि भारत में अनेक मत एवं मतांतर पाए जाते हैं। भारत में ईश्वर को मानने वाले भी हैं और ईश्वर की सत्ता को नकारने वाले भी हैं। धार्मिक सहिष्णुता इस देश की मिट्टी में है। क्या है बच्चों को, कई लोग हैं जो हमारे देश में अलग अलग धर्मों के रहते हैं, ईसाई, हिंदू, मुस्लिम सभी प्रकार के रहते हैं। तो इन देशों मतलब हमारे संविधान में लिखा है कि सभी धर्म एक दूसरे धर्मों का आदर सम्मान करेंगे, उनकी उनके साथ भेदभाव नहीं करेंगे। तो जो जो धर्मनिरपेक्षता है वो हमारे जो हमारे संविधान में लिखित लिखित है और सभी को इसका पालन करना अनिवार्य है। धर्म और नैतिकता, आप देखेंगे धर्म और नैतिकता क्या होती है। धर्म का मूल्य लक्ष्य मानव मात्र की सेवा करना है, यानी कि मूल लक्ष्य क्या है कि मानव की सेवा करना, यानी इंसान को इंसान से घृणा न करनी हो, अच्छे आचरण, करुणाशील एवं अहिंसा पर बल देता है। और धर्म क्या करता है, अच्छे आचरण यानी अच्छे बोलबाल, अच्छे व्यवहार, करुणा, दया, शील एवं अहिंसा पर बल देता है। सभी धर्मों में सिद्धांत है, यही भावना निहित होती है। धर्म बुराइयों से दूर रहने व भलाई व सदाचार के मार्ग पर चलने की शिक्षा देता है। धर्म का मूल स्वरूप आध्यात्मिक व आडंबर रहित धर्म का काम भलाई करना और उसकी स्तुति करना है, यानी कि उसका भलाई करना है, लोगों की मदद करना, लोगों से अच्छी प्रकार से बात करना, उसके लोगों से धर्म और धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर विभेद न करना। धर्म और राजनीति का विवेकपूर्ण मिलन मानवीय कल्याण के कल्याण के लिए साधक होता है। यानी अगर धर्म और राजनीति का विवेकपूर्ण उपयोग किया जाए, अच्छी प्रकार से इसकी व्यवस्था बनाए रखी जाए तो यह मानव के कल्याण के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। भारतीय विचारधारा के कई विद्वान पाश्चात्य शब्द रिलीजन को धर्म के पर्यायवाची शब्द के रूप में स्वीकारने से हिचकिचाते हैं, क्योंकि धर्म रिलीजन से कहीं अधिक विस्तृत एवं नैतिक विचारधारा है। धर्म में न केवल नैतिकता अपितु नैतिक दायित्व के भौतिक गुणों, प्रकृति और मानव के संबंधों एवं मनुष्य एवं जानवरों के व्यवहारों को भी अंतर्निहित माना गया है। यानी कि मनुष्य के साथ तो बुरा व्यवहार करना ही नहीं है, साथ ही साथ जानवरों के साथ भी बुरा व्यवहार नहीं करना या बुरा बर्ताव नहीं करना, उस, उन पे किसी प्रकार के अत्याचार नहीं करे, बिना मतलब उन्हें मारना नहीं है या किसी भी प्रकार के उन पे कोई भी उनको कोई भी गलत प्रकार के उन पर अत्याचार नहीं करने हैं। यद्यपि आज के संदर्भ में इतना व्यापक दृष्टिकोण अप्रासंगिक हो सकता है, भारतीय दर्शन मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। दर्शन में व्याख्यातिक व्याख्यातिक तार्किक एवं नैतिक बल का आज भी हम प्रचुर मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। मूलतः यदि कोई भी धर्म अपने आध्यात्मिक पुरुष और प्रतिपादित नैतिक मूल्यों का अवलंबन करता है तो वह मानवता के लिए सर्वथा उपयोगी होता है। दुर्भाग्यवश विभिन्न धार्मिक मतों एवं पथों ने पंथों ने अपनी व्यक्तिगत श्रेष्ठता को स्थापित करने के लिए एक दूसरे से लड़ना भिड़ना शुरू कर दिया है। क्या हुआ बच्चों की जो कई लोग ऐसे ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया अपने आप को स्वामी बनाने के लिए और शासन करने के लिए क्या किया धर्मों में आपस में लड़ाई करना करवाना शुरू कर दिए। यानी कि एक दूसरे में ऐसे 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 मतों को या ऐसी बातों को शामिल कर दिया, ऐसी बातों को फैला दिया जिससे कि एक दूसरे धर्म आपस में लड़ते हैं, जैसे कि हिंदू और मुसलमान। तो क्या होता है, ये हिंदू मुसलमान का झगड़ा नहीं होता, क्या होता है कई लोग जो राजनेता वगैरह होते हैं वो एक दूसरे में इन, इन लोगों में द्वेष, ईर्ष्या या फिर दुश्मनी फैला देते हैं, जिसके कारण इन दोनों में झगड़ा होता है, एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते हैं। इस तरह की आपसी विरोध, विद्वेष, कलह की प्रवृत्ति ने धार्मिक संघर्ष संघर्ष की स्थिति उत्पन्न कर दी है। सभी धर्मों के सामान्य विश्वास व मूल्य एक जैसे होने के बावजूद वे अभी तक धरातल पर आने को तैयार नहीं हैं। तो धर्म और नैतिकता, यानी कि धर्म और नैतिकता, और हमने देखा कि धर्म और नैतिकता कैसे हो सकती है, अच्छे आचरण, अच्छे व्यवहार, अच्छे लोगों से अच्छा व्यवहार करना, उनके प्रति अहिंसा का, अहिंसा पर बल देता है। धर्म और राजनीति, प्राचीन समय से धर्म और राजनीति अथवा राजनीति और धर्म में गहरा संबंध रहा है, यानी कि पुराने समय में भी धर्म और राजनीति के बीच में पुराना संबंध रहा है। जब जब धर्म में राजनीति का नकारात्मक संसर्ग हुआ है तब तक राजनीति ने धर्म का दुरुपयोग किया, यानी कि जब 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 इसका गलत तरीके से उपयोग किया गया है ना, तभी इसने धर्म का दुरुपयोग किया है। यानी कि दंगे फसाद फैलाने में क्या हुआ, धर्म का नाम पे लोग दंगे फसाद किए हैं कई लोगों ने। बर्ट्रेंड रसेल और ई एम फोस्टर जैसे शांतिवादी विद्वानों ने धर्म की इस बात के लिए आलोचना की है कि धर्म के नाम पर शुद्ध राजनीति करने से विश्व में हमेशा खून खराबा हुआ है, जो आज भी जारी है। आज भी सभी धर्मों में धर्मांध कट्टरपंथी मरने मारने को तैयार है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद विश्व में कई ऐसे शक्ति समूह व संवर्ग उत्पन्न हुए हैं। प्रारंभ में धर्म शासन के लिए सुव्यवस्था और सुनीति का संस्थापक बना, लेकिन बाद में अनेक शासकों ने धर्म विशेष को अपना राजधर्म घोषित किया और अपने अनुयायियों की संख्या बढ़ाने के लिए धर्म की आड़ में युद्ध किए हैं। इस्लाम, ईसाई बढ़ाने, ईसाई, यहूदी और हिंदू धर्म से पृथक हुए कुछ मतों ने शक्ति की आड़ में अप, में अपनी मान्यता, अपने धर्म के विस्तार का कार्य किया है। धर्म की आड़ में साम्राज्यों का विस्तार किया गया है और अनेक देशों में परस्पर युद्ध हुए। विगत लगभग 2000 वर्षों का इतिहास धर्म के नाम पर अनेक बार रक्त रंजित हुआ। 20वीं सदी के उत्तरार्ध में धर्म आधारित युद्धों पर कुछ हद तक विराम अवश्य लगा, किंतु धार्मिक श्रेष्ठता सिद्ध करने के लिए धर्म की आड़ में उन्होंने उपयोग किया है इसका राजनीति का। बच्चों क्या होता है, देखो धर्म और राजनीति का बहुत पुराने समय से भी बहुत अच्छा संबंध ला रहा है, लेकिन क्या कहते हैं लोग अपने फायदे के लिए आ, लोगों में क्या करते हैं, धर्म के नाम पर आ, उनमें ईर्ष्या फैला देते हैं या फिर उनमें दुश्मनी फैला दे फैला देते हैं, जिसके कारण क्या होता है एक दूसरे धर्म में वो एक दूसरे से लड़ाई करते हैं और खून खराबा करते हैं। धर्म और अहिंसा, धर्म और अहिंसा का अटूट संबंध है। अहिंसा और धर्म दोनों के आधार तत्व है। क्षमा, माफी देना, दया करना, करुणा, सत्य, कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी, इन सभी तत्वों को सभी देशों के सभी धर्मों में धर्मों में स्वीकार किया गया है। इन मूल्यों के अभाव में किसी भी धर्म का गठन संभव नहीं है। जिस नैतिक नियम को विश्व में आजकल गोल्डन रूल या या एथिक ऑफ रेसिप्रोसिटी कहा गया है, उसे भारत में प्राचीन काल से ही मान्यता प्राप्त है। सनातन धर्म में इसे धर्म सर्वस्वम, धर्म का सब कुछ कहा गया है। यानी कि बच्चों अहिंसा परमो धर्म है, यानी कि अहिंसा करना सबसे बड़ा धर्म है। यानी कि लोगों के साथ मतलब हिंसा नहीं करनी चाहिए, उनको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। माफ़ी करना, गलती हो गई है तो माफ़ी करना, दया करना, करुणा और सत्य कर्तव्य निष्ठावादी होना आवश्यक आवश्यक है और ये इसके आधार तत्व है। धर्म और राष्ट्रीयता यानी कि रिलीजन और नेशनैलिटी। कई बार मनुष्य किसी के बहकावे में अथवा या अंधानुकरण करते हुए कुछ भ्रांतियां अथवा दुराग्रह पाल लेता है। यानी कि कई बार क्या होता है, मनुष्य क्या होता है दूसरों की बातों में आ जाता है और मतलब आंखें बंद करके किसी पे विश्वास करने लगता है, भ्रांतियों को मान लेता है और उनको पालन करने लगता है और अपने दिमाग में उन चीज़ों को सेट कर लेता है। जब हम किसी भी धर्म के अनुयायी हो अथवा किसी भी पंथ या अनुसरण करते हो, राष्ट्र हम सबके लिए सर्वोपरि है। यानी कि हम किसी भी धर्म के हो, किसी भी जाति के हो, या जैसे कि हिंदू धर्म के हो, मुसलमान, ईसाई या यहूदी, किसी भी धर्म के हो हम, लेकिन हमारे लिए जो सबसे सर्वसे सर्व जब से सबसे सर्वोपरि चीज़ यानी कि सबसे पहले क्या है, हमारा राष्ट्र, यानी कि हम दे, हमारा जो देश है वो है, क्योंकि हम सभी धर्मों के लोग उसी राष्ट्र में रह रहे हैं। हमारा कोई मत, भाषा, मान्यता और धर्म राष्ट्र से ऊपर नहीं हो सकता। और हमारा भी, हमारा कोई भी मत, हमारी जो कोई भी भाषा है या मान्यता या धर्म, वो राष्ट्र से ऊपर नहीं हो सकता। स्पष्ट है, राष्ट्र धर्म सर्वोपरि है। राष्ट्र की सुरक्षा करना, राष्ट्र का विकास, इसकी एकता और उन्नति में ही सबका हित है। वस्तुतः धर्म व्यवहार में परमार्थ की विलक्षण कला है। धर्म का मूल सार यह यही है कि हम अपने धर्म, संप्रदाय, वर्ण, आश्रम अनुसरण करते हुए परमार्थ में जुटे और राष्ट्र को सर्वरी सर्वोपरि माने। यानी कि हम अपने धर्मों की धर्मों के बीच में जो जो विभेद करते हैं या धर्म के नाम पर जो एक दूसरे लोगों से भेदभाव करते हैं उसको छोड़ दें हम, और किसको सर्वोपरि माने? राष्ट्र को, यानी कि हमारे देश को सर्वोपरि माने, क्योंकि उसमें हम सभी धर्मों के लोग निवास कर रहे हैं। और जैसे कि बच्चों भारत, भारत में तो बहुत सारे धर्मों के लोग रहते हैं, तो भारत को क्या बोलता है? विविधता में एकता वाला देश भी कहा जाता है। बच्चों इसके कुछ टॉपिक्स हमने पार्ट वन में पढ़े हैं। अब इसके जो कुछ टॉपिक्स हैं वो जो बच गए हैं इस पार्ट जो आपका अध्याय है धर्म, उसके कुछ टॉपिक्स हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.